Hello friends, welcome to SEEKHSHA। कैसे हैं आप सब? I hope सभी लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, एमसीक्यूज कर रहे हैं हम Indian freedom struggle के ऊपर। ऑलरेडी तीन वीडियोस यानी कि पंद्रह क्वेश्चंस के करीब हम कर चुके हैं। उस पे मेन टारगेट मेनली हमने फोकस किया था, अ, अपने रिवोल्ट ऑफ 1857 के अराउंड, ठीक है। अब हम एमसीक्यूज करेंगे आने वाले पाँच सात दस वीडियोस में। मैं एमसीक्यूज में फोकस मेनली रखूंगा सोशल रिफॉर्म्स के ऊपर, ठीक है, सोशल रिफॉर्म मूवमेंट्स, और बीच-बीच में हम और भी चीजें करते रहेंगे। अब किसी को अगर ऐसा लग रहा है कि सर वहां पर तो फ्रीडम स्ट्रगल लिखा हुआ है, काफी बच्चों के मन में ये बातें आ जाती हैं कि सर फ्रीडम स्ट्रगल लिखा हुआ है, कहाँ आप सोशल रिफॉर्म्स के चक्कर में पड़ गए। तो बेटा सोशल रिफॉर्म से क्वेश्चंस भी आपके पूछे जा सकते हैं। दो हज़ार सत्रह का अगर आप अपना EPFO का पेपर देखते हो तो वहां पर सोशल रिफॉर्म से भी क्वेश्चन आए हैं, ठीक है। तो दो क्वेश्चन जो सोशल रिफॉर्म्स में से डायरेक्टली पूछे गए थे दो हज़ार सत्रह के पेपर में, पहले मैं वो इस वीडियो में वो दोनों क्वेश्चंस डिस्कस करूंगा ताकि आपके मन में कोई डाउट ना रहे कि हम इधर उधर की फालतू की चीजें कर रहे हैं। स्ट्रिक्टली UPSC EPFO के हिसाब से तैयारी यहां पर हो रही है, ठीक है। UPSC EPFO वाले बच्चे यहां पर प्राइमरी हैं, बाकी पेपर्स में भी काम आएगी ये इंफॉर्मेशन, लेकिन प्राइमरी कंसर्न मेरा EPFO वाले बच्चों के लिए है, उनके साथ कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है, ठीक है। हालांकि जो सिविल सर्विसेज या स्टेट सर्विसेज के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए तो ये यूजफुल हो ही जाएगा, उनके लिए तो ऑटोमेटिकली सब कुछ यूजफुल हो जाता है, ठीक है। चलो, तो ये क्वेश्चन दो हज़ार सत्रह में पूछा गया था डायरेक्टली, ठीक है, मैंने नहीं बनाया, यूपीएससी का क्वेश्चन है जो आपके EPFO के एग्जाम में सत्रह में आया था। क्वेश्चन डायरेक्ट है, Who among the following was the founder of the Arya Mahila Samaj in 1880s? Arya Mahila Samaj की फाउंडर कौन थी 1880s में जिसकी फाउंडेशन रखी गई थी? Option Swami Dayanand Saraswati, option B Swami Vivekananda, option C Pandita Ramabai, option D Ramabai Ranade. चार ऑप्शंस हैं, फैक्चुअल क्वेश्चन है। अगर आपने आर्य महिला समाज के बारे में पढ़ा है या इनमें से सब व्यक्तियों के बारे में पढ़ा है तभी आप इसका आंसर कर सकते हो, नहीं तो नहीं कर सकते। अब काफी बच्चे इसको कंफ्यूज कर देते हैं। और अब अगर आप इस क्वेश्चन को ध्यान से देखो और ऑप्शंस को ध्यान से देखो तो एक चीज आप नोटिस करोगे, एग्जामिनर ने जानबूझकर यहाँ पर स्वामी दयानंद सरस्वती डाला है, ठीक है। हालांकि स्वामी दयानंद सरस्वती इसका आंसर नहीं है, लेकिन एग्जामिनर ने यहाँ पर क्यों डाला है या इस ऑप्शन को, क्योंकि सब जो स्वामी दयानंद सरस्वती थे ये किसके फाउंडर थे? आर्य समाज के, ठीक है, आर्य समाज के फाउंडर थे। तो कहीं ना कहीं वो बच्चे के मन में डाउट क्रिएट करना चाहता है कि यार आर्य महिला समाज भी स्वामी दयानंद सरस्वती ने ही फाउंड किया होगा, आर्य समाज का एक सब पार्ट होगा ये एक तरह से, इसीलिए उसने ये ऑप्शन दिया है। और बहुत सारे बच्चे जो तुक्का लगाते हैं पेपर में, गेस वर्क करते हैं, वो इसके ऊपर टिक भी लगा करके आएंगे और एक्सपेक्ट करेंगे कि आंसर ठीक हो। पर इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन सी पंडिता रामाबाई। अगर एनसीईआरटी की किताब पढ़ी है एट्थ क्लास की हिस्ट्री वाली तो आंसर कर सकते हो, नहीं तो नहीं आंसर कर सकते।
ठीक है, थर्ड क्लास की एनसीईआरटी में क्लियरली मेंशन्ड है। तो पंडिता रामाबाई के बारे में भी पढ़ेंगे, उससे पहले देखो अब क्वेश्चन दूसरे तरह से किस तरह से फॉर्म हो सकता है। अब ये क्वेश्चन मैंने बनाया, ये क्वेश्चन मैंने बनाया, ये पेपर में नहीं आया। Where was the widows home founded by Pandita Ramabai? Pandita Ramabai ने एक विडोज होम की फाउंडेशन की थी, जहां पर विडोज जो थी उनकी डेवलपमेंट के लिए काम किया जाता था। तो इसकी फाउंडेशन उन्होंने कहां पर रखी थी, ये भी डायरेक्टली एनसीईआरटी में ही मेंशन्ड है। जो क्वेश्चन का सोर्स है आपका एट्थ क्लास की एनसीईआरटी है। Poona, Bombay, Lahore, Bengal. Once again either you know it और you don't know it. इसमें दो चीजें हो ही नहीं सकती कि भाई तुक्का लगाने का सवाल ही पैदा नहीं होता। तो आंसर इस केस में क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन ए पूना। पूना में पंडिता रामाबाई ने विडोज होम की फाउंडेशन की थी। ठीक है, तो पंडिता रामाबाई के बारे में अगर हम देखें, Pandita Ramabai Saraswati founded the Arya Mahila Samaj to serve the cause of women, पहला point. She pleaded for improvement in the educational syllabus of Indian women. अगर अब देखो स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन आता है कि which of the following is the contribution of Pandita Ramabai, या आपको ऐसे पॉइंट्स दे देंगे कि she was, she founded Arya Mahila Samaj and pleaded for the improvement of educational syllabus of Indian women. ठीक है, बताओ कौन है, आंसर हो जाएगा पंडिता रामाबाई। ठीक है जी, तो educational syllabus of Indian women before the English Education Commission which was referred to Queen Victoria. तो क्वीन विक्टोरिया ने एक कमीशन बनाया था, इंग्लिश एजुकेशन कमीशन, उनके सामने इन्होंने प्ली किया था कि जो एजुकेशनल सिलेबस है इंडियन वुमेन का उसको चेंज किया जाए। ठीक है, इंडियन वुमेन को भी डाइवर्स एजुकेशनल फील्ड्स में जाने की परमिशन मिले। And this resulted in the medical education for women which started in Lady Dufferin College. पहले औरतों के लिए मेडिकल एजुकेशन थी ही नहीं इंडिया में। ठीक है, तो ये इनका एक बहुत मेजर कॉन्ट्रीब्यूशन है। उसके अलावा she also founded a widows home at Poona. ये जो विडोज होम था, it provided shelter to the widows who had been treated badly by their husbands relatives. Husband की डेथ के बाद विडोज को जनरली आज भी हमारे समाज में विडोज को बहुत बुरे तरीके से ट्रीट किया जाता है कई जगहों पर। उस समय तो आप सोचो क्या ही हाल होगा। तो ऐसी विडो लेडीज के लिए इन्होंने ये विडोज होम पूना में इस्टेब्लिश किया था। ठीक है, तो ये सारे पॉइंट्स डायरेक्टली एनसीईआरटी में है, अगर आप पढ़ोगे तो इजीली आप इसका आंसर कर सकते हो। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी वंस अगेन 2017 का क्वेश्चन है। ठीक है, बुक्स वगैरह से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। सोशल रिफॉर्मर थे बेगम रुकैया, तो इनसे आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि इनमें से कौन सा इनका कंट्रीब्यूशन नहीं है। किताबें दी हुई हैं चार, चार में से एक किताब ऐसी है जो रिफॉर्मर बेगम रुकैया ने नहीं लिखी, सोशल रिफॉर्मर बेगम रुकैया ने नहीं लिखी। ठीक है, वंस अगेन डायरेक्ट क्वेश्चन है, फैक्चुअल क्वेश्चन है, इधर you know it और you don't know it. इसमें तुक्केबाजी खत्म हो जाती है बिल्कुल इन क्वेश्चंस में। ठीक है, इन क्वेश्चन में तुक्केबाजी बिल्कुल खत्म हो जाती है। तो आंसर यहाँ पर क्या होगा, आंसर है इसका आपका ऑप्शन सी, मदर्स इंडिया। अर्धांगी, गृहा और सुल्तानाज ड्रीम, ये तीनों किताबें जो हैं बेगम रुकैया ने लिखी हैं। देखो अब क्वेश्चन में से भी हमें सीखना होता है, हम तभी आपको कहते हैं कि जो प्रीवियस ईयर पेपर्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। ठीक है, अब फॉर एग्जाम्पल आपसे 2021 में जो पेपर होगा उसमें सवाल पूछ लेंगे कि अर्धांगी was written by which social reformer, या Griha was written by which social reformer, या Sultana's Dream was written by which social reformer. तो तीन क्वेश्चंस बनने की प्रोबेबिलिटी बन जाती है इसे एक पा-, पास्ट ईयर क्वेश्चन में से। Similarly they can also ask Mother India किसने लिखी थी, ठीक है। तो चारों किताबों के ऊपर आपसे चार क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि किसने लिखी थी, ठीक है। तो इस तरह से आपने अपने पास्ट ईयर क्वेश्चंस को कवर करना है। तो अर्धांगी, गृहा और सुल्ताना ड्रीम तो किसने लिख दी? बेगम रुकैया ने। अब मदर इंडिया किसने लिखी है? मदर इंडिया लिखी है आपकी कैथरीन मायो ने। किसने लिखी है? Catherine Mayo. Very very important, ये भी जो है आपका end of the nineteen century में ही लिखी गई थी, कैथरीन मायो। याद रखना है इसको भी आपने, इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है डायरेक्टली। चलिए अब फोर्थ क्वेश्चन, ये क्वेश्चन मैंने फ्रेम किया है, once again author based question है। Who among the following was the author of the book High Caste Hindu Women? किताब का नाम है हाई कास्ट हिंदू वुमेन। इसकी, इस किताब के ऑथर का नाम आपसे पूछा गया है। Option A Pandita Ramabai, option B Ramabai Ranade, option C Annie Besant and option D is Tarabai Shinde. तो इसमें से क्या करेक्ट आंसर होगा? Again factual question, you can not you know elimination वाला काम नहीं यहां पर चलता बिल्कुल भी। ऑलराइट, तो आंसर यहां पर होगा आपका option A once again Pandita Ramabai. Pandita Ramabai से अगर आपका कोई भी क्वेश्चन अब आता है, जित-, अगर आपने ये वीडियो पूरी अच्छे से देख ली है तो पंडिता रामाबाई में से क्वेश्चन आपका गलत नहीं हो सकता अगर पंडिता रामाबाई से रिलेटेड कोई फैक्ट आता है, ठीक है। उसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट किताब है जो आपकी एनसीईआरटी के अंदर मेंशन्ड है, ताराबाई शिंदे ने जो किताब लिखी है, ठीक है। अ, इन्होंने एक women, uh, she was a women educated at home at Poona and she published a book, काफी इंपॉर्टेंट बुक है जिसका नाम है स्त्री पुरुष तुलना, स्त्री पुरुष तुलना, ठीक है। किसने लिखी है? ताराबाई शिंदे। इंपॉर्टेंट किताब है, एनसीईआरटी के अंदर इसका पूरा एक, अ, एक पेज, अ, इस, अ, किताब के लिए दिया गया है एनसीईआरटी में, एट्थ क्लास की एनसीईआरटी में, तो इंपॉर्टेंट हमारे लिए काफी बन जाती है, तो ये आपने याद कर लेनी है, पूछी जा सकती है ताराबाई शिंदे की किताब, ठीक है। ये भी पूछ सकते हैं कि ताराबाई शिंदे ने कौन सी किताब लिखी है, या ये पूछ सकते हैं स्त्री पुरुष तुलना किसने लिखी है। ऑलराइट, चलिए, okay, now the last question, last question is not related to social reforms but related to the economy, uh, structure of that time. अगर आपने क्वेश्चंस पिछले वाले देखे हैं 2017 में, तो इकोनॉमी से रिलेटेड, uh, इकोनॉमिक हिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चंस भी पूछे गए हैं। अब सवाल यहाँ पर क्या है, सीधा सीधा पहले तो सवाल को समझने की कोशिश करें। नाइनटीन सेंचुरी में इनमें से कौन सा फैक्टर था which best explains the growth of Indian capitalist class? इनमें से, इनमें से किन कारणों की वजह से नाइनटीन सेंचुरी में आप कह सकते हैं कि इंडियन कैपिटलिस्ट क्लास ने ग्रोथ जो है विटनेस की, क्या रीजन था, ठीक है जी। तो ऑप्शंस में क्या क्या है आपके पास। सबसे पहले यहाँ पर ये कह रहा है इंट्रोडक्शन ऑफ जमींदारी सिस्टम, कि भाई जमींदारी सिस्टम इंट्रोड्यूस कर दिया। बी ऑप्शन कह रहा है formation of Indian National Congress. C option कह रहा है ट्रेड ऑफ ओपियम, अफीम में व्यापार by the East India Company from Bombay.
चौथा ऑप्शन कह रहे हैं disintegration of the Mughal empire after the revolt of 1857। किस कारण से इंडियन कैपिटलिस्ट क्लास नाइनटीन सेंचुरी में ग्रो करना उसने शुरू किया? सबसे इंपॉर्टेंट रीजन आपको यहां पर देना होता है। तो आंसर इस केस में क्या होगा, वीडियो को पॉज करके पहले क्वेश्चन को एक बार दोबारा से खुद से पढ़ें और आंसर करने की कोशिश करें, ठीक है। चलिए, तो आंसर होगा इस केस में ऑप्शन सी, ओपियम के व्यापार से, अफीम के व्यापार से जो ईस्ट इंडिया कंपनी हिंदुस्तान से कर रही थी, उसके व्यापार से जो है इंडियन कैपिटलिस्ट क्लास को काफी ज्यादा बूस्ट मिला। अब आप कहेंगे सर ट्रेड व्यापार तो ईस्ट इंडिया कंपनी कर रही थी, तो हिंदुस्तानी कैपिटलिस्ट क्लास को, हिंदुस्तानी बिजनेसमैन को कैसे इससे फायदा मिला? तो इसको समझने की कोशिश करो। अब बॉम्बे जो था वो कॉलोनियल इंडिया में, देखो पहले अंग्रेजों के आने से पहले और अंग्रेजों के आने के सौ एक साल बाद तक बंग-, बंगाल जो था वो मेन था, मसूलीपट्टनम, बंगाल, ये सारे मेन थे। लेकिन आफ्टर अराउंड हंड्रेड ईयर्स जब अंग्रेज आ गए थे और उन्होंने अच्छी खासी अपनी टेरिटोरी, टेरिटरी एक्वायर कर ली थी इंडिया के अंदर, तो जो बॉम्बे का पोर्ट है वो कमर्शियल कैपिटल बनना शुरू हो गया इंडिया का, ठीक है। और बॉम्बे की कोस्ट के ऊपर ही, महाराष्ट्र कोस्ट के ऊपर ही जो पोर्ट है वो वेस्टर्न कोस्ट के सबसे इंपॉर्टेंट पोर्ट बन गए इंटरनेशनल ट्रेड के लिए। और हिन-, 19वीं सदी के अंत तक आते आते हमारा या जो भी आधा इंपोर्ट और एक्सपोर्ट होता था इंडिया का वो बॉम्बे से जाता था, ठीक है। जितना भी हमारा ट्रेड होता था उसका आधा 50% ट्रेड बॉम्बे से हुआ करता था। और one of the most important item in the nineteen century trade की जो सबसे इंपॉर्टेंट आइटम थी वो थी ओपियम, ठीक है। अब ये opium East India Company China में एक्सपोर्ट करती थी, जो अल्टीमेटली बॉम्बे के थ्रू जाती थी, पोर्ट के थ्रू, ठीक है। अब हुआ क्या, जो इंडिया के व्यापारी थे या इंडिया में जो मिडलमैन थे वो भी इस ट्रेड के साथ जुड़ गए, मिडलमैन बन गए, सप्लाई उन्होंने चालू कर दिया, ठीक है ना। तो अल्टीमेटली वो बॉम्बे की इकोनॉमी के साथ जुड़ गए और साथ ही साथ वो मालवा, राजस्थान और सिंध जहां पर ओपियम ग्रो किया जाता था वहां से ट्रेडिंग करने लगे, डायरेक्टली अंग्रेजों को सप्लाई करने लगे और बॉम्बे के पोर्ट से फिर उसको ट्रांसपोर्ट किया जाने लगा, ठीक है। अल्टीमेटली इस कोलैबोरेशन की वजह से जो इंडियन कैपिटलिस्ट क्लास थी उसने काफी ज्यादा प्रो-, अ, प्रॉफिट कमाया, जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कि it resulted into the benefits for the Indian capitalist class. कई बार इस तरह के क्वेश्चंस भी आपके पेपर में आ जाते हैं, अगर पढ़े हुए हो तभी इनको सॉल्व कर सकते हैं, तुक्केबाजी इनमें भी चल नहीं पाती है, ठीक है, तुक्केबाजी इनमें भी चल नहीं पाती है। ऑलराइट, चलिए तो ठीक है गाइस, ये थे हमारे इस वीडियो के पांच क्वेश्चंस। आई होप आप लोगों को मजा आया होगा क्वेश्चंस देखने में, क्वेश्चंस अच्छे लगे होंगे और ऐसे ही क्वेश्चंस हम करते रहेंगे, डेली बेसिस पे आपको वीडियोस मिलती रहेंगी, आपने चिंता नहीं करना है, बस आपने पढ़ना है, ठीक है। पांच क्वेश्चंस ही मिलेंगे, वीडियो छोटी रखेंगे ताकि आप इजीली जो है चीज़ों को ग्रैब कर सको। पांच क्वेश्चंस एक बार में लर्न करने भी आसान हो जाते हैं। एकदम से पचास क्वेश्चन करा दो, बच्चा ना तो पढ़ पाता है, पूरा वीडियो नहीं देख पाता है, फिर वही पीडीएफ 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 ही करता है, वो पीडीएफ भी कभी नहीं पढ़ पाता। दस पंद्रह मिनट की वीडियो देखने में इंटरेस्ट भी बना रहता है और चीज़ें साथ के साथ याद भी हो जाती हैं। ठीक है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है और शेयर जरूर करना है। ठीक है, एक एनकरेजमेंट के लिए, टीचर की एनकरेजमेंट होती है तो कंटेंट और इम्प्रूव होता है। ठीक है, और बाकी की प्लेलिस्ट आपकी स्क्रीन के ऊपर है जो आपको EPFO में हेल्प करेंगी, तो वो भी आप देख लीजिएगा। चलिए मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the best and bye bye.